मुझा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पुनित है यह बताऊंगा कि तरह से आप अपने डेक्स्तोप पर इंस्टाग्राम श्ट्ओरीज के फीचर और यूज ओर कर सकते हैं घृँक्सवार्ग्रासं ह疏ँ चलिए हम बताते हैं कि किस तरह से आप अपने Instagram Stories को desktop पर इस्तेमाल कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए Google Chrome browser अगर आपके पास Google Chrome browser है तो बहुत अच्छा है अगर नहीं है तो आप इसको install करें अब मैं Instagram के website को open करूंगा इंस्टाग्राम के वेबसाइट को ओपन कर रहा हूं यह इंस्टाग्राम का वेबसाइट ओपन हो गया अब यहां पर जैसे कि आप देख रहे हो और कहीं भी स्टोरीज का फीचर नहीं नजरा रहा है जिस तरह से आपको अप्लिकेशन में दिखाई देता है यहां कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है तो अब मैं जो करने वाला हूं इसमें अभी मैं सेटिंग्स में जाओंगा यहां से यह राइट हैंड कॉर्ण में जो ऑप्शन है कस्टमाइज एंड कंट्रोल गूगल क्रों का वहां पर जाके मैं क्लिक करूंगा क्लिक करने पर यह उस पर क्लिक करूंगा एक्स्टेंशन के टैब पर क्लिक करते ही जितने भी एक्स्टेंशन सापके गूगल ख्रों ब्राउजर में एडेड है वह सारे लिस्ट वाइज आ जाएगा अब मैं सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे जाता हूं यहां पर एक और और उस एक्स्टेंशन को सर्च करेंगे जिसके द्वारा हम जिसके थूरू इंस्टाग्राम स्टोरीज को एक्सेस कर सकते हैं तो जैसे कि मैं सर्च कर रहा हूं जो एक्स्टेंशन है क्रोम आईजी स्टोरी यह मैं इंटर किया इंटर करके सर्च किया जैसे ही सर्च करूंगा यहां पर एवलेबल जितने भी एक्स्टेंशन से वो शो करने लगेंगे अब यहां पर जैसे प्रोम आईजी स्टोरी है उसको मैं एड़ टू क्रोम किया एड टू क्रोम पर क्लिक करने करूंगा तो यहां पर पॉप आजाएगा यहां पर मैं एड एक्स्टेंशन पर क्लिक करूंगा एड एक्स्टेंशन पर क्लिक करने के बाद यह जो क्रोम आईजी स्टोरी एक्स्टेंशन है वो क्रोम ब्राउजर में एड हो जाएगा उसके मतलब यह extension आपके chrome browser में add हो चुका है अब आप Instagram पे जाके Instagram website पे जाके stories फीचर को add access कर सकते हैं अब हम जाते हैं एक नया tab open करते हैं नया tab open करके फिर से हम Instagram application Instagram के website को open करेंगे Instagram के website पर जैसे ही open करते हैं यह open हो गया Instagram website और देखिए यहां पर यह जो है stories का feature add हो गया अभी यह new account है और यहां पर कोई भी नया stories नहीं है इसकी वजह से यहां पर new करके option दिखा रहा है कोई भी stories पोस्ट होता है तो इस जगह पर जैसे यह राउंड में आ रहा है वैसे ही यहां पर इस जगह पर उसका पोस्ट आ जाएगा stories और सबसे बढ़ियां बात यह है कि अप यह जो extension है वो free of cost है और अगर आप चाहो तो यह जो stories है stories पर राइट क्लिक करके इसको download भी कर सकते हो download story भी कर सकते हो अगर आप किसी story को desktop के through देखते हैं तो उस story के viewer list में आप शो नहीं करोगे इस तरह से जिसका story रहेगा वो यह नहीं देख पाएगा कि आपने उस story को show कि देखा है तो इस तरह से आप अपने desktop के through instagram stories को access कर सकते हैं thank you for watching this video हमें उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही useful information से खुद को update करते रहने के लिए इस channel को subscribe करें वीडियो को like करें वीडियो को अधिक सदिक share करें कोई भी suggestion या question हुआ अगर आपको आपके पास तो comment box में इंटर करें हम उसका answer जरूर देंगे thank you for watching this video once again और subscribe करें subscribe करना न भूलें क्योंकि अगर subscribe नहीं करिएगा तो ऐसे useful information सापको notification नहीं मिलेंगे आप देख नहीं पाईएगा तो subscribe करें ताकि आप ऐसे useful information से update होते रहेंगे thank you